नमस्ते दोस्तों स्वागत करती हूं मेरे चैनल पर मैं अनीता जैन आज इस्टोबरी मिल्क शेक बनाएंगे तो चले शुरू करते हैं इसके लिए मैंने लिये 12 इस्टोबरी इने बारी काट लेंगे यह सभी इस्टोबरी को हमने काट लिये अब इसे हम जार में डाल देंगे और अब इसमें चीनी डालेंगे पास्टर में चीनी डाल देंगे आप अपने टेस्ट के अकोडिंग डाल लो अब इने हम पहले पीसेंगे हमने इसे बिना दूद के इसलिए पिसा क्योंकि अच्छे तरह पिस जाए अब इसमें आदा के लो दूद डाल देंगे यह चिल्ड दूद और इसे चला लेंगे यह अच्छे से पिस गया है अब इसमें गिलास में निकाल लेंगे यह हमारा इस्टोबरी मिल्कसेग बनके तयार हो गया है अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेर जरूर करें और मेरे आने वाले सभी वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तेखने की वीडियो की टाहिए